जय माता दी दोस्तों। झाड़ू से जुड़ी ये बातें आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। वैसे तो मैंने कई वीडियो आपको झाड़ू से संबंधित दी है। तो देखिए, जब भी आप नई झाड़ू लेकर आए तो इस तरह से एक लाल रंग का रेशमी धागा आप ज़रूर बांधें। ये आप देखिए, पहले रेशमी धागा होना चाहिए, ठीक है। और आप सफ़ेद धागा भी बांध सकते हैं, लेकिन लाल रंग का धागा बांधने से क्या होता है, सफ़ेद रंग के धागे बांधने से क्या होता है, वो भी आप विस्तार से जानें। क्योंकि देखिए, झाड़ू का स्वरूप माता लक्ष्मी से जोड़कर देखा जाता है, यानी झाड़ू से, क्योंकि झाड़ू से हम पूरे घर की साफ सफाई करते हैं। और चाहे गरीब हो, चाहे अमीर हो, चाहे राजा महाराजा हो, चाहे आपकी दुकान हो, चाहे फैक्ट्री हो, हर जगह झाड़ू का इस्तेमाल किया जाता है साफ सफाई करने के लिए। इसलिए ये माता लक्ष्मी का स्वरूप है। तो आप इन्हें शुभ तिथियों में तो लेकर आए ही आए, लेकिन इन बातों का भी ध्यान रखें। तो शुभ तिथियां कौन सी हैं? कृष्ण पक्ष में झाड़ू लेकर आने की बात कही गई है। जैसे कि दीपावली से पहले धन त्रयोदशी पर ज्यादातर लोग, देखा होगा आपने कि झाड़ू खरीदते हैं, तो वो एक अलग बात है, क्योंकि पहले के समय में राजा महाराजा जो आम जनमानस थे वो सभी एक बराबर नहीं थे। तो राजा महाराजा अपने घर में सोने चांदी हीरे जवाहरात लेकर आते थे, लेकिन जो आम जनमानस थी वो माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं तो झाड़ू ही खरीद कर लेकर आती थी, नमक ही खरीद कर लेकर आती थी। तो उस तरह से आप इन बातों का ध्यान रखें और निश्चित ही आपके घर में समृद्धि आती है। आप ये लाल रंग का धागा यदि झाड़ू पर बांधकर, नई झाड़ू आप जब भी ले आएं तो पहले ये लाल रंग का धागा बांधें, उसके बाद अपने घर की साफ सफाई प्रारंभ करें। और नई झाड़ू का इस्तेमाल मैंने आपको वैसे बताया भी है, लेकिन आप शुक्रवार के दिन या फिर गुरुवार के दिन से कर सकते हैं। यहाँ तक कि आप खरीदें, जैसे खरीदने का भी दिन निश्चित है, तो आप किसी भी दिन गलती से खरीद कर लेकर आ गए हैं, कोई बात नहीं है। आप इस पे हल्का सा गंगा जल का छींटा लगाकर हल्का सा हल्दी कुमकुम का तिलक लगाएं। अभी मेरा हल्दी कुमकुम छूट गया है क्योंकि मैंने इससे झाड़ू लगा, मतलब हम लगा चुके हैं, और ये धागा मैं आपको दिखाना चाहती थी। इसी प्रकार से यदि आपके घर में बहुत ज़्यादा कलह क्लेश हो रहा है, जैसे कि घर में बिला वजह जैसे ही चार लोग इकट्ठा होते हैं अपनी अपनी बातों को लेकर बात बहस होने लगती है, ऐसे में आपको क्या करना है, ये झाड़ू का विशेष प्रयोग आप ज़रूर करें। और नई झाड़ू का ही आप उस पे सफ़ेद रंग का रेशमी धागा बांधें। सफ़ेद रंग का रेशमी धागा आप बांध सकते हैं, जैसे मैंने अभी लाल बांधा है, आप सफ़ेद रंग का रेशमी धागा मार्केट में आसानी से मिल जाता है, आप ले आएँ। या रेशम का धागा जो हम कढ़ाई करने के काम में लाते हैं, मैं आपको दिखाऊंगी, यहाँ पे ये कढ़ाई हुआ है, तो इस तरह से रेशमी धागा आप इसमें बांध सकते हैं।
दूसरी अहम बात, आपको अपनी झाड़ू किसी के साथ शेयर नहीं करनी है। जैसे कि अभी तो उतना ज़्यादा हम किसी से संपर्क ही नहीं रखते हैं शहरों में। जब पहले गांव में, विलेज एरिया में लोग एक दूसरे से चीज़ें मांग कर अपने काम चलाते थे तो लोग अपनी झाड़ू नहीं देते थे। वैसे परिवार में आप दे सकते हैं, जहाँ से आपका खून का रिश्ता है, आपके ब्लड का रिलेशन है, वहाँ पर आप चीज़ें शेयर कर सकते हैं, उसमें कोई परेशानी नहीं है। शहरों में अन्य जाति से अन्य लोगों के साथ में कुछ चीज़ें हमें शेयर नहीं करनी होती हैं, तो उनमें से एक होता है झाड़ू। और जैसे कि बहुत सारी बहनें पूछ रही थी कि रात्रि में हमारे एक रूम है और हम अपने कमरे में झाड़ू वगैरह लगाना चाहते हैं, तो क्या हम रात्रि के समय झाड़ू लगा सकते हैं कि नहीं? तो देखिए, जब सूर्यास्त होता है, जिसे कहते हैं गोधूली बेला, तो गोधूली बेला में हम अपने घर की साफ सफाई आदि नहीं करते हैं। ऐसी मान्यता है इस समय माता लक्ष्मी धरती का भ्रमण करने के लिए निकलती हैं, इसीलिए गोधूली बेला में हम अपने मुख्य दरवाजे पर दिए लगाते हैं, हम अपने घर में भजन कीर्तन करते हैं, लड़ाई झगड़ा कलह क्लेश आदि नहीं करते हैं, क्योंकि माँ लक्ष्मी का आगमन का समय है। जैसे आपके घर कोई गेस्ट आते हैं तो आपके घर के बच्चे कितने भी शैतान हो, हम उन्हें समझा बुझाकर एक शांत माहौल क्रिएट करते हैं ना कि हमारे घर गेस्ट आने वाले हैं, साफ सफाई वेल मेंटेन होनी चाहिए, हम उनके स्वागत के लिए मिष्ठान वगैरह सब रेडी करते हैं। तो उसी तरह से एक भाव है कि संध्या के समय माँ लक्ष्मी आती हैं तो हमारे घर की साफ सफाई सभी चीज़ें व्यवस्थित और हम भजन कीर्तन मधुर गीत हमारे घर में होने चाहिए। इसीलिए कपूर गुग्गल की धुनी भी संध्या के समय देने की बात कही गई है। तो ये सारी चीज़ें एक जो है भावनात्मक भी है और एक जो है आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्ति का योग भी आता है, ठीक है। तो आप ये समझ के करें। दूसरी अहम बात कि आप अपने घर में एक से अधिक झाड़ू रख सकते हैं, जैसे कि एक साथ दो झाड़ू नहीं रख सकते हैं, ये तो आप सबको पता है, लेकिन एक से अधिक झाड़ू रखें। उसका रीज़न क्या है, जैसे कि हम अपने घर के पूरे घर की साफ सफाई, बाहर लॉन की सफाई, पोर्च एरिया की सफाई, वहाँ पे गाड़ी वगैरह होता है तो वहाँ पे एक अलग झाड़ू हम रखते हैं। अपने पूरे घर की साफ सफाई के लिए अलग झाड़ू रखी जाती है। यहाँ तक कि रसोई घर के लिए भी हमें अलग झाड़ू रखना चाहिए। कहते हैं भंडार गृह, जैसे कि स्टोर रूम जिसे आप कहते हैं, अभी तो बहुत सारे लोगों के स्टोर रूम होगा भी नहीं, तो स्टोर रूम में झाड़ू नहीं लगाते हैं, क्योंकि भंडार गृह में हम कपड़े से जो भी चीज़ें गिरती हैं उसे झाड़ कर साफ करते हैं, हम झाड़ू नहीं लगाते हैं। भंडार गृह में झाड़ू लगाने से धन की कमी होती है, ऐसी मान्यता है। और पूजा रूम के लिए भी आप कपड़े का ही इस्तेमाल करें। पूजा रूम छोटा सा रहता है तो एक आप सूखा कपड़ा ले लें, उसी से ऐसे झाड़ कर और फिर पोछा मार सकते हैं। पूजा रूम में झाड़ू पोछा करने के लिए भी कई बहनों ने पूछा था कि देखिए हम नहाने के बाद, क्योंकि झाड़ू वगैरह नहीं छुई जाती है, शुभता के लिए अपने पुण्य को बरकरार रखने के लिए सभी चीज़ें जो साफ़ सुथरी होती हैं वही हम छूते हैं। तो देखिए, पूजा रूम में आप कपड़े से साफ़ सफ़ाई करिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि पूजा रूम ही हमारा पवित्र होता है। वहाँ पर ना हम जूते चप्पल पहन कर जाते हैं और ना ही हम कोई ऐसी वस्तु ले जाते हैं जो गंदगी होती है, सभी चीज़ें धोकर साफ़ करके, तो उसमें आप नहाने के बाद वो कपड़ा आप छू लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस एक साथ दो झाड़ू एक साथ करके, जैसे ये है एक और आप ना रखें, थोड़ी थोड़ी दूर पे भी आप रख सकते हैं। पुरानी झाड़ू आप अमावस्या तिथि पर या फिर शनिवार को आप फेंक सकते हैं। टूटी फूटी चीजों में माता लक्ष्मी का वास कभी भी नहीं होता है। आप महीने में एक बार नियम बना ले, गुरुवार के दिन झाड़ू मंदिर में दान करें। ये एक प्रकार का विशेष उपाय भी है, घर में कलह कलेश ना हो, माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहे, पितृ दोष से निजात मिलता है। यदि हम नई झाड़ू गुरुवार के दिन मंदिर में दान करें, मंदिर की ही हम बात कर रहे हैं जहाँ पर साफ सफाई, और मंदिर के अंदर आपको जाना भी नहीं है, ठीक है। जब हम वीडियो बनाते हैं तो ये उपाय हम आपको ज़रूर बताते हैं, क्योंकि बहुत ही सरल और सिंपल उपाय है और इसके लाभ बहुत अधिक हैं। तो आप ये ज़रूर, जो जिन लोगों ने, नए लोग हमारे साथ जुड़े हैं, उनको ये जानकारी ज़रूर पता होनी चाहिए, क्योंकि ये बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। तो आप ये कार्य अपने नियम में शामिल करिए। दूसरी अहम बात कि आप अपने घर के पश्चिमी दिशा में झाड़ू रखें, क्योंकि सारी बातें मैंने बताई है तो झाड़ू रखने के बारे में भी मैं आपको बता दूं। घर के पश्चिमी हिस्से में, यानी कि पश्चिमी जिसे कि वेस्ट साइड कहा जाता है, मतलब अपने घर के ईस्ट पूर्व हो गया, वेस्ट साइड में आप अपने झाड़ू को रखें। अब पश्चिमी हिस्से में आपकी जगह ही नहीं है, ऐसा आपका घर का बनावट ही नहीं है, मान लीजिए आपका ड्राइंग रूम हो, फिर आप कैसे झाड़ू रखेंगे? तो आप किसी और रूम के पश्चिमी हिस्से में रख सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आपको झाड़ू ढक ढका के छुपाकर, यानी कि बिल्कुल फ्रंट में आप झाड़ू ना रखें, आंगन में झाड़ू ना रखें, जैसे कि बीच का आंगन होता है, या आप कह लीजिए आपका बीच का एरिया, अभी तो फ्लैट वगैरह में आंगन होता ही नहीं है, कुछ खुले स्थान ऐसे होते हैं जहां पर आपको झाड़ू नहीं रखना। छत पे भी झाड़ू नहीं रखना चाहिए, छत पे झाड़ू रखने से चोरी होने का भय रहता है। आंगन में झाड़ू रखने से कलह कलेश होने का चांस, यानी कि योग बन जाता है, तो इसलिए ना ही छत पे रखना है और ना ही हमें आंगन में रखना है। दूसरी अहम बात कि आपको अपने टूटी फूटी झाड़ू को समय समय से बदलते रहना। बहुत घिसी पिटी झाड़ू, या फिर आप कह लीजिए कि बिल्कुल आपने इतनी छोटी हो गई है, इसके टुकड़े टुकड़े हो रहे हैं, तो आप इसे बिखेर कर इसे अच्छे से टाइट बांध कर फिट झाड़ू रखें और समय समय पर झाड़ू आपको चेंज करते रहना है। साथ ही दोस्तों, आपको अपने घर की बहन बेटियों को झाड़ू देना भी नहीं चाहिए। जैसे कि शादी ब्याह में आजकल फैशन है कि हम सारी चीज़ें देते हैं, वाइपर देंगे, मॉप देंगे, झाड़ू देंगे, गैस चूल्हा देंगे, ये देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं देना चाहिए। आपको अपने बहन बेटियों के कपड़े, चूड़ी, श्रृंगार की सामग्री, शीशा, ये सारी चीज़ें देने चाहिए। झाड़ू वगैरह आप अपनी बहन बेटियों को ना दें, क्योंकि झाड़ू का संबंध माता लक्ष्मी से होता है और बहन बेटियां भी कहीं ना कहीं लक्ष्मी का ही स्वरूप मानी जाती हैं। तो आप अपने घर से इकट्ठे ही सारी लक्ष्मी गायब कर देंगे, इसलिए ऐसा कार्य आप ना करें। और जब भी आपके घर से बहन बेटी जाती हैं तो उनके मस्तक पर हल्दी कुमकुम का तिलक और उनको कुछ दक्षिणा और चावल, गुड़ आदि देना चाहिए सूप में करके। इसके लिए मैं एक शॉर्ट वीडियो ज़रूर आपको दूंगी, क्योंकि बहुत सारी बहनों के प्रश्न थे कि मैम जब हम अपनी बहन बेटियों की विदाई करते हैं तो उस पर आप एक वीडियो बनाएं। तो बहुत ही जल्द मैं वो आपके लिए वो वीडियो लाने वाली हैं। तो आज की वीडियो में आपने जाना कि कैसे हम अपनी नई झाड़ू का इस्तेमाल पहली बार करें और कहां पर रखें, किन-किन बातों का ध्यान रखें। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी और आप इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ लेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। जय माता दी।